जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction राजा में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वनडे कप का जो मुकाबला खेला जाएगा क्वींसलैंड वर्सेस तस्मानिया के बीच में, इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। आप जो अभी वीडियो देख रहे हो उसको चले जाने कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेने। यहाँ पे जुड़ने के बाद आपको जो भी फाइनल टीम में मेरे बदलाव होंगे वो मालूम चल जाएगा। अगर हम यहाँ देखेंगे और बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके, तो कागज़ पे भले ही क्वींसलैंड की टीम आपको वेल सेटल नजर आएंगी, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तस्मानिया के विनिंग चांसेस ज़्यादा हैं। इसके विनिंग चांसेस आपको तकरीबन नजर आ जाएंगे 58% के आसपास। बात कर लूँ क्वींसलैंड को लेके तो इसके विनिंग चांसेस आपको दिखेंगे यहाँ पे 42% के आसपास। आइए देखते हैं दोनों टीम पिछले मैच में कैसे प्रदर्शन करके आ रही है। तो यहाँ पे आपको दिखेगा क्वींसलैंड अपना लास्ट मुकाबला खेल के आ रही है साउथ ऑस्ट्रेलिया के साथ और तस्मानिया की टीम अपना लास्ट मुकाबला खेल के आ रही है साउथ ऑस्ट्रेलिया के साथ। तो दोनों टीम साउथ ऑस्ट्रेलिया के साथ खेल के आ रही है, लेकिन क्वींसलैंड की टीम को साउथ ऑस्ट्रेलिया की टीम ने फेंटी लगा दी थी और तस्मानिया की टीम ने साउथ ऑस्ट्रेलिया टीम को वन साइडेड फेंटी लगा दी थी। तो यहाँ से भी आपको मालूम चल जाएगा कि तस्मानिया की टीम वेल सेटल है और मजबूत यहाँ पे खेल के आ रही है। बात करें गेंदबाजी में तो इनके रैली मेराडिथ दिख जाएंगे आपको, जो कि आठ ओवर एक गेंद में छियालीस रन देके दो विकेट लिए थे। थॉमस रोजर्स हमारे तगड़े डिफेंशियल पिक थे और हमने इस मैच को वन साइडेड विन भी किया हुआ था। अगर आपको याद है तो कमेंट सेक्शन में जाके यस लिख, यस लिख दीजिए। दस ओवर बत्तीस रन पांच विकेट। पीटर सीडल आठ ओवर छब्बीस रन एक विकेट। टॉम एंड्रोज सात ओवर पैंतीस रन एक विकेट। बी वेबस्टर सात ओवर बयालीस रन जीरो विकेट। जेरेड फ्रीमैन चार ओवर छब्बीस रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लें तो आपको दिख जाएंगे रेली मेराडिथ, पीटर सीडल और थॉमस रोजर्स। अगर बात करेंगे बल्लेबाजी में तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बेन मैकडर्मोट सबसे टॉप में बल्लेबाजी किए हुए थे, इकहत्तर रन किए थे नब्बे बॉल में, आठ चौका दो छक्का। सी जुएल एक सौ छब्बीस रन संतानवे बॉल में बीस चौका एक छक्का। ध्यान रखिएगा पिछले सीजन भाई साहब का बहुत ही गंदा गया था, चार मैच में इन्होंने महज फिफ्टी रन किया हुआ था, लेकिन इस सीजन आते ही सेंचुरी लगा दिए। जॉर्डन सिल्क सात और बी वेबस्टर यहाँ पे पाँच किए थे। बात करेंगे यहाँ पे क्वींसलैंड को लेकर तो इनका पहला मुकाबला सेम टीम के साथ हुआ था, जहाँ पे गेंदबाजी में आपको देखने को मिलेगा जेवियर बार्टलेट डाले थे दस ओवर सैंतालीस रन एक विकेट, माइकल निसर दस ओवर बावन रन एक विकेट, गुरिंदर संधू दस ओवर अंठावन रन दो विकेट, लियाम गुदरी चार ओवर में सैंतालीस, मैट रेंसो छह ओवर तीस रन दो विकेट, मिचेल स्वेप्सन दस ओवर बयालीस रन दो विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले तो माइकल निसर, उसके बाद गुरविंदर संधू और आपको जेवियर बार्टलेट दिख सकते हैं। बात करें बल्लेबाजी में, हैसलेट इस फॉर्मेट के बहुत तगड़े बल्लेबाज हैं, एक किए हुए थे, I think इनका बैटिंग एवरेज यहाँ पे पचास का रहता है। उस्मान ख्वाजा छब्बीस किए हुए थे, सैम ट्रूलॉफ उनचास, Matt Renshaw forty three, Max Bryant आठ, जिमी पियर्सन 22, माइकल निसर 20, जेवियर बार्टलेट 0, गुरिंदर संधू 1, स्वप्सन 4 और लियाम गुदरी 14 किए थे। ध्यान रखिएगा सामने की टीम में अगर लेफ्ट हैंडर ज़्यादा दिखेंगे तभी आपको मैट रेनशॉ गेंदबाजी करते नजर आएंगे, अगर लेफ्ट हैंडर कम होंगे तो भाई साहब ये आपको एज ए बैट्समैन फिर खेलते नजर आ जाएंगे आ जाएंगे। सेम कंडीशन अराइज होता है बी वेबस्टर के साथ भी। अगर यहाँ पे जो है क्वींसलैंड के पास देखोगे लेफ्ट हैंडर तो ठीक ठाक है, उस्मान ख्वाजा, फिर आपको दिख जाएंगे मैट रेनशॉ, लेफ्ट हैंडर इनके पास है टॉप ऑर्डर में, तो आपको जरूर वेबस्टर अच्छे खासे स्पेल डालते नजर आ सकते हैं। और दोस्तों मैं आउटसाइडर जो कुछ साउंड आपके बीच में आ रहे होंगे उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। अभी आप लोगों को पता होगा आपका PREDICTION RAJA भाई का मकान बन रहा है, घर बन रहा है, और दोस्तों घर बनेगा तो थोड़ा बहुत आउटसाइडर साउंड आएगा ही, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। अब आइए हम बात करते हैं कुछ स्टेट्स की दुनिया में चलते हैं। स्टेट्स की दुनिया में सबसे पहला स्टेट्स जिसको लेकर हम बात करेंगे, दोनों टीम के प्लेयर्स के लास्ट के 4 से 5 ओडीडी मैच में किसने कितने dream11 के पॉइंट्स दिए हैं। इस सेक्शन को दोस्तों थोड़ा सा ध्यान से आप लोग देखिएगा, यहाँ से आप लोगों के लिए जीएल मिनी जीएल जितना आसान हो जाएगा, आप लोगों को प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म मालूम चल जाएगा। अगर हम बात करेंगे सबसे पहले बेन मैकडॉर्मेट को लेके, इन्होंने जो पॉइंट्स दिए हुए हैं लास्ट के 5 ओडीडी मैच में dream11 के, वो है 91, 45, 134, 67, 191, Mitchell Swepson 77, 31, 462, 37, Michael Neser 56, 11, 126, Usman Khawaja 40, 12, 31, 12, 7, Sijuel 164, 17, 16, 49, 42, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। उसके अलावा Matt Renshaw 110, 25, 45, 169, 100, Thomas Rogers 165, 32, 62, 47, Riley Meredith 53, 54, 63, 105, Xavier Bartlett अच्छा गेंदबाज है, बल्लेबाजी से बैकअप देगा, आपने जरूर इनको देखा होगा बिग बैश भी खेलते हुए, किसकी टीम की तरफ से, क्रिस लिन के टीम की तरफ से, 26, 71, 60, B Webster 18, 67, 22, 101, Peter Siddle 33, 70, 23, 122, 66, Gurvinder Sandhu 55, 116, 116, 6, 134, Jordan Silk 1206, 17, 41, 117, Jimmy Peirson इस फॉर्मेट के अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, 56, 83, 14, 18 और 83। अभी तक दोस्तों जब जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ दोनों टीम में से कोई ने अपना स्क्वाड अनाउंस नहीं किया हुआ है, तो अगर लाबुशेन खेलते हैं तो हम उसको जरूर लेके जाएंगे। 76, 9, 1, 53, 18। और दोस्तों कुछ बड़े भी प्लेयर आपको खेलते अगर नजर आ जाते हैं तो मैं उसको लेके आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। Tom Andrews 29, 91, 29, 15, 50, Joe Ward 6, के रिचर्डसन का पॉइंट्स मेंशन नहीं है, जे ट्रोलॉफ 61, 109, ध्यान रखिएगा ये इमर्जिंग प्लेयर है, आप इनको अपने टीम में बैक करके चल सकते हो। जहाँ पर आप देखोगे तो वैसे इन्होंने ठीक ठाक लास्ट के 5 मैच में रन भी किए हुए हैं। उसके अलावा Freeman 15, Jack Wildermuth 4, 26, 12, 107, Sam Heazlett 13, 22, 16, 19, 1, Nathan Ellis 31, 28, 42, 73, Mark Steketee 15, 52, 45, 49, 8, M Wright 12, 58, 75, 10, 1, J Burns 28, 40, 92, 14, 42, Liam Guthrie 21, 73, 262 और 6, Max Bryant 8, 17, 93, 50, 50, Matthew Kuhnemann eighty four seventy eight four seventy one eighty five, उसके अलावा सी वाई किम fifty four thirteen B Hope forty one, James Bazley ध्यान रखिएगा दोस्तों, खेलेंगे तो हम दबोच लेंगे इनको। Seventy thirty seven thirty five sixty one ninety six, Sam Redfern twenty nine forty one. उसके अलावा यहाँ पे पेस्ट्रीज का सिर्फ चार पॉइंट मेंशन है। सीसुली सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटीन वन, इन्होंने तो अंडर नाइनटीन में धूम सा मचा दिया था। अगर हम बात कर लेंगे दोस्तों पिच रिपोर्ट को लेकर तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट दिखेगा। ब्रिस्बेन में मुकाबला है, ध्यान रखिएगा ब्रिस्बेन हीट से ही आपको खेलते नजर आए होंगे सैम हैजलेट दोस्तों। उसके बाद आपको दिखे होंगे वहाँ पे मीन्स पियर्सन दिखे होंगे, फिर आपको वहाँ पे दिखे होंगे आई थिंक जो मैंने आप लोग को एक बोला था जेवियर बैटलेट, वो भी यहाँ से ही खेलते थे ब्रिस्बेन हीट से ही, तो उनके पास यहाँ पे पिच का अच्छा खासा अनुभव होगा। एवरेज स्कोर टू हंड्रेड एटीन है, थोड़े बहुत जो है रेन के चांसेस है। टेम्परेचर 20.82 डिग्री रहने वाला है। अगर हम यहाँ बात करें तो ये भाई साहब पिच जो है पेसर्स को ज़्यादा मदद मदद करती है एज कंपेयर टू स्पिनर्स। अगर बात करेंगे top players at this venue based on last two years ODI matches के तुलना में, ओडीडी मैच में तो सिजवेल यहाँ पे एक मैच खेले 126 रन एक सौ उनतीस का बैटिंग एवरेज। मार्नस लाबुशेन एक मैच बिरासी रन 102 का स्ट्राइक रेट। बेन मैकडॉर्मेट एक मैच इकहत्तर रन अठहत्तर का इकहत्तर रन अठहत्तर का स्ट्राइक रेट। मैट रेंसो दो मैच उनचास दशमलव पाँच का बैटिंग एवरेज बिरानवे दशमलव पाँच दो का स्ट्राइक रेट है। उस्मान ख्वाजा दो मैच अड़तीस का बैटिंग एवरेज सेवेंटी फाइव का स्ट्राइक रेट है। जॉर्डन सिल्क एक मैच सात रन एक सौ सोलह का बैटिंग एवरेज है। बात करें गेंदबाजी में थॉमस रॉजर्स यहाँ पे खेले एक मैच पांच विकेट लिए हुए हैं, तीन दशमलव दो जीरो का इकोनॉमी है। मैथ्यू कुहनेमन एक मैच खेले चार विकेट लिए हुए चार दशमलव सात दो का इकोनॉमी है। डैली मेराडिथ एक मैच खेले दो विकेट लिए हुए पाँच दशमलव छः तीन का इकोनॉमी है। मैट रेंसो दो मैच खेले पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट लिए हुए पाँच दशमलव छः जीरो का इकोनॉमी है। जेवियर बार्टलेट यहाँ पे दो मैच खेले हैं पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट लिए हुए हैं चार दशमलव एक छः का इकोनॉमी है। टॉम एंड्रूज एक मैच खेले हैं पर मैच एक विकेट लिए हुए हैं पाँच का इकोनॉमी है। अगर हम बात करेंगे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 239 है, एवरेज टोटल स्कोर यहाँ का 218 है। Toss winners opt to bowl first 80% case में लास्ट के पांच मैच में ऐसा हुआ है जो टीम टॉस जीता है वो बॉलिंग करता है। इसका मतलब दोस्तों कि पांच में से चार मुकाबला ऐसा हुआ है जहां पे जो टीम टॉस जीती है वो बॉलिंग किया हुआ है। टीम बॉलिंग फर्स्ट जो करता है वो 60% मैच भी लेके निकल जाता है। ध्यान रखिएगा टॉस जीती है बॉलिंग यहाँ पे कर लीजिए। अब यहाँ पे अगर दोस्तों हम ध्यान देंगे तो लास्ट के पांच बैटल जो आमने सामने हुए हैं वहाँ पे तीन मैच जो है क्वींसलैंड की टीम ने जीते हैं, दो मैच वहाँ पे तस्मानिया की टीम जीते हैं। लास्ट के तीनों मैच क्वींसलैंड की टीम विन करके आ रही है। अगर हम बात करेंगे एक नवंबर 2021 को क्या हुआ था तो क्वींसलैंड यहाँ पे जो है पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 186 रन, मीन्स रेन के वजह से मैच शॉर्ट हो गया था, जहाँ पे सैम हेजलेट जीरो किए थे, उस्मान ख्वाजा तीन, Marnus Labuschagne twenty seven, Matt Renshaw seventy six, Joe Burns ten, Jimmy Peirson forty two, Jack Wildermuth seven, Bazley नौ और गुरिंदर संधू दो किए थे। गेंदबाजी में इधर से रैली मेराडिथ डाले थे छह ओवर अठारह रन दो विकेट, उसके अलावा पीटर सीडल छह ओवर तीस रन तीन विकेट, वेबस्टर तीन में बत्तीस रन, टॉम रोजर्स छह ओवर उनचालीस रन एक विकेट, बेंजामिन मेनाटी छह ओवर तैंतालीस रन दो विकेट और टॉम एंड्रोज दो में बीस रन देकर जीरो विकेट लिए थे। बल्लेबाजी में जुएल ट्वेंटी सेवन कर दिए थे, बेन मैकडॉर्मेट सेवनटीन, एम राइट पाँच, जॉर्डन सिल्क पैंतीस, उसके अलावा चार्ली वाकिन नोरन, बी वेबस्टर दो, टॉम रोजर्स दो, टॉम एंड्रोज दस, बेंजामिन मेनाटी पंद्रह, पीटर सीडल जीरो, एली मेरादित पाँच। गेंदबाजी में सी सुली को चार विकेट मिला हुआ था, जहां पे 116 पॉइंट मेंशन था वो यहीं का। जैक विल्डरमत विकेटलेस गए थे, संधू विकेटलेस गए थे, कुएनमन को एक विकेट मिला था, वेजली को तीन विकेट मिला हुआ था। उससे पहले वाले मैच के अगर ऊपर हम ध्यान देंगे तो वहां पे क्वींसलैंड की टीम ने मैच को चार विकेट से निकाल लिया था। यहाँ क्या हुआ था, तस्मानिया पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 237 रन, जहां पे आपको दिखेंगे टिम पेन 28 किए थे, सी जुएल 36, जैक डोरन एक, एम राइट 10, Jordan Silk 77, B Webster 15, Mitchell Owen एक, टॉम एंड्रूज एक, Nathan Ellis 21, Jackson Bird 27, Sam Bird 8। इधर से गेंदबाजी में बिली स्टैनलेके को चार विकेट मिला था, क्वेनमैन को तीन विकेट मिला हुआ था, जेवियर बार्टलेट को दो विकेट मिला हुआ था। इधर बल्लेबाजी में ध्यान दीजिएगा, सैम हेजलेट 27 किए थे, Usman Khawaja 93, Marnus Labuschagne 18, Matt Renshaw 16, Joe Burns 36, Jimmy Peirson 16, Jack Wildermuth 17, Mark Steketee 5। गेंदबाजी में दोस्तों एलिस को तीन विकेट मिला था, खेलेंगे नहीं, मोस्ट ऑफ द चांसेस हैं। फिर बी वेबस्टर एक, सेम रेनवर्ड एक और यहाँ पे जैक्सन वर्ड को एक विकेट मिला हुआ था। अब हम लास्ट मैच जो देख लेते हैं 2021 का, उससे पहले वाले मैच के ऊपर हम ध्यान नहीं देंगे। तो 2021 में ये भी मैच जो है क्वींसलैंड की टीम ने चार विकेट से मैच को निकाल लिया था। ध्यान रखिएगा इस टीम के साथ ख्वाजा का बैटिंग हमेशा से अच्छा रहा है। यहाँ पे सी जुएल एक किए थे, बेन मैकडॉर्मेट सात, बी वेबस्टर बीस, मार्कस राइट 46, जी वेली दो, उसके बाद Simon Malenko 36, Faulkner 30, G Sandhu 51, Nathan Ellis 14, C Rose 3 और जैक्सन बर्ड 6। गेंदबाजी में बार्टलेट को तीन विकेट मिला था, स्टिकिटी को तीन विकेट मिला हुआ था, जैक विल्डरमथ को एक विकेट मिला था। इधर से फिर से बल्लेबाजी में उस्मान ख्वाजा 86 लगा दिए थे, मतलब ये टीम के अगेंस्ट ख्वाजा हमेशा से अच्छा बल्लेबाजी किया हुआ है। फिर यहाँ पर आपको दिख जाएंगे Bryce Street 29, Jack Wildermuth 48। गेंदबाजी में वर्ड को दो विकेट मिला हुआ था, गुरविंदर संधू को एक और क्लाइव रोज को दो विकेट मिला हुआ था। अब दोस्तों हम बात करेंगे Fantasy टीम को लेके, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा। रिक्वेस्ट ये है कि आप लोगों को अपने पीआर भाई के लिए दोस्तों एक मिनट निकाल लेने। इस एक मिनट में आप लोगों को थोड़े थोड़े करके चार काम कर लेने हैं। सबसे पहले तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर देने हैं। मुझे पता है बहुत सारे भाई कर भी दिए, बहुत सारे भाई अभी भूल गए हैं। फटाफट दोस्तों वीडियो को रोक के या चलने दीजिए, लाइक कर दीजिए। उसके बाद आप लोगों में से जो भी भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, किस बात की देरी है भाई, क्यों कंजूसी करोगे? अगर आपके दस सेकंड, पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड से पीआर भाई को मोटिवेशन मिल सकता है तो क्यों नहीं दोस्तों ये आप अपना 20 सेकंड पीआर भाई के लिए निकाल सकते हो। तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। उसके बाद अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए, जो भी आपका कमेंट हो मैं रीड करूंगा दोस्तों, चाहे वो मेरे पॉजिटिव हो मेरे लिए या फिर निगेटिव हो। निगेटिव होगा तो मैं उसके लिए काम करूंगा, पॉजिटिव होगा तो दोस्तों बूस्टअप मिलेगी। बात करेंगे चौथे पॉइंट, तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपके आस पड़ोस दोस्त जो Fantasy खेलते हैं उनसे ज़रूर या तो ये वीडियो शेयर कर दीजिए या फिर दोस्तों टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दीजिए। उनको बोलिए ज़्यादा नहीं, सिर्फ पाँच मैच पी आर भाई की टीम से खेलने के लिए, उनको मालूम चल जाएगा कि यहाँ का टीम, टीम का लेवल क्या होता है। बात करें विकेट के पीछे तो मैंने बेन मैकडॉर्मेट को लिया हुआ है, उसके बाद जिमी पियर्सन को आप जरूर मिनी जीएल सीएल में लेके जाइएगा। बैटिंग में बात कर लेंगे, ख्वाजा को मैंने लिया, जॉर्डन सिल्क को लिया, सी जुएल को लिया हुआ है, मैट रेंसो को लिया हुआ है। उसके अलावा मैं सेम हैसलेट को लेना चाहता हूं, लेकिन सामने के जो गेंदबाज हैं रली मेराडिथ, उनसे सामना होगा, कतई इनके लिए आसान नहीं होगा रन करना। उसके अलावा एस्ट्रोलॉफ को आप लोग मिनी जीएल सीएल में जरूर ट्राई कीजिएगा। बात करें ऑलराउंडर से तो मैंने निसर, जेवियर बार्टलेट इन दोनों को लिया हुआ है। उसके बाद मैं अपनी टीम में बी वेबस्टर को इस मैच में शायद जगह दे दूं, क्योंकि सामने के टीम में आपको लेफ्ट हैंडर ठीक ठाक दिख जाएंगे। बॉलिंग में बात कर लूँ तो मैंने जगह दी है पीटर सीडल को, थॉमस रोजर्स को, उसके अलावा जी संधू, रैली मेराडिथ में मैंने यहाँ पे रैली मेराडिथ को फिलहाल के लिए लिया हुआ है। हो सकता है मेरे फाइनल टीम में आपको जी संधू भी नजर आ जाए, चाहे तो मैं हो सकता है मैं यहाँ पे ड्रॉप कर दूँ सू जीएल को। राजा भाई कैसे ड्रॉप कर सकते हो, पिछले मैच में सेंचुरी किया हुआ है, लेकिन जी नहीं दोस्तों, मेरे टीम में आपको सी जीएल फिलहाल के लिए नहीं दिखेंगे, दुनिया ये लेके आएंगे। मैंने फिलहाल इनको अपने टीम से ड्रॉप करना उचित समझा है। अब देखिएगा मेरा फाइनल टीम प्रीव्यू, तो मैंने विकेट के पीछे लिया बेन मैकडॉर्मेट को, बैटिंग में Usman Khawaja, Jordan Silk, Matt Renshaw को, ऑलराउंडर से Michael Neser, B Webster, Xavier Bartlett को, बॉलिंग में Peter Siddle, Gurvinder Sandhu, Riley Meredith और थॉमस रोजर्स को। बात आता है कैप्टन वीसी को लेके, तो दोस्तों मेरा फिलहाल के लिए कैप्टन होगा बेन मैकडॉर्मेट। वीसी जिस तरीका से माइकल निसर नहीं दोस्तों, उस्मान ख्वाजा का स्टेट्स है सामने वाले टीम के अगेंस्ट, मैंने उनको वीसी दिया हुआ है। आप लोग वीसी का कॉल खुद से लेके चल सकते हो। अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होता है तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे जरूर अवगत करवा दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।